जार्खन के पूर मुकमंत्री हेमन सोरेन से संबंदित एक और बड़ी खबर सामने आ रही है हेमन सोरेन ने PMLE की विसेश अदालत में एक याचिका दाखिल की है और इस याचिका के माधियम से हेमन सोरेन ने आगामी 23 फरवरी से सुरू हो रहे बज़श सत्र में सामिल होने की परमीसन मांगी है इसकी सुनवाई कल होनी है जिसमें दोनों और से पक्ष रखा जाएगा जहां हेमन सोरेन की और से उनकी अधिवक्ता वो अधार रखने की कोशिश करेंगे जिन आधार पर हेमन सोरेन 23 तारिक से सुरू हो रहे है बज़े सत्र में सामिल हो रहे की जो है आगरा कर रहे हैं वहीं अगर ED की बात करें तो ED भी जो अपने ओर से है पक्ष रखे इससे पहले भी हेमन सोरेन विधान सबाग के जो सत्र हुआ है उसमें सामिल हो चुके हैं आप बता दू कि 5 फरी को एक सक्ती परिक्षन किया गया थ उसमें हेमन सोरेन को PMLA की विशेस आदालत से परमिसन मिला था और एक घंटे की परमिसन पर वो विधान सबाग पहुँचे थे और उन्होंने अपना मत का प्रियोग किया था और सक्ती परिक्षन में सामिल हुए थे आला कि उस दौरां ED के जो आधिकारी थे उनके साथ थे और ED की आधिकारी जो है उन्हें लेकर विधान सबाग पहुचे थे बतादू कि हेमन सोरेन को 31 जनवरी को गिरबतार कर लिया गया था जमिन घोटाले मामले में उनकी गिरबतारी हुई थी और बरियातु रोड इस थी सारे 8 एकर की जो जमीन थी उसी मामले में उनकी पहुतारी के बाद लगभग 13 से 14 दिन तक जो है रिमांड में लेकर उनसे पूस्ताच की गई थी और पूस्ताच के बाद कई और भी मामले जो थे वो सामने आये थे जिसमें अगर बताऊं तो ट्रांसफर पोस्टिंग से संबंदी जो चैट थे उसको लेकर भी बात सामने आये थी से दोन कई और लोगों को भी जो है समन बेजा गया था और समन बेज कर पूस्ताच की गई थी और बढगाई के जो पर सियाई थे वान पता प्रसाद उन्हें भी रिमांड मंड पर लिए गया था और करीब थे विनोत परसाद सिंग उनने भी बुलाए गया था उनके प्रेश सलाकार रहे अब इसे एक परसाद पिंटू उन्हें भी समन करके बुलाय गया था कई और लोग थे जिने कहीं न कहीं उस दोरान समन करके बुलाए गया था और पूरे मामले में पूछताच हुई थी तो एक बार फिर से हेमन सोरेन ने PMLA की विशेस अदालत में एक याचिका दाखिल की है और इस याचिका के माध्याम से उन्होंने कोट से आगरा किया है कि अगामी 23 फरवरी से शुरू हरे है जो बजधान सभा में सत्र जो शुरू हो रहा है ब विधान सभा में बजट सत्त के दोरान सामिल होने की जो परमिसन है वो कोट से मिलेगी नियूज बाइसकोप ले कैमरापसन नूतन के साथ निरज कुमार प्राचिक